हेलो बच्चों, आप लोगों को आज साइंस की दुनिया में हार्दिक अभिनंदन करती है एस बी एन क्लासेस की ओर से सिकंदर सर के द्वारा। तो चलते हैं, आज हम लोग साइंस की दुनिया में पहला बात आता है जो कि क्लास टेंथ के बेसिकल फॉर्म से फिजिक्स के नज़रियों से जो हमारा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है बिहार बोर्ड के नज़र के सामने, ये हम लोग आ रही एग्ज़ाम के इस एग्ज़ाम में जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आते हैं हमारे साइंस से, इस साइंस में आज हम लोग फिजिक्स का पहला चैप्टर के बारे में हम लोग जानते हैं। तो देखिए इस चैप्टर में क्या महत्वपूर्ण है उनको हम लेकर के आपके बीच आए हुए हैं। तो देखने के लिए हम लोग बरकरार बने रहें हमारे इस चैनल पर। तो देखते हैं कि इस चैप्टर में महत्वपूर्ण बात कौन-कौन सी चीज़ें हैं। तो पहला बात आता है कि इस चैप्टर में जो मेरा चैप्टर है प्रकाश के परावर्तन एवं अपवर्तन से समझेंगे। तो सबसे पहले इसमें आता है कि प्रकाश, आप देखिए कि प्रकाश हमको पूछा है, अर्थात ये प्रकाश से रिलेटेड हमको समझना होगा। तो प्रकाश क्या चीज़ है? तो प्रकाश जैसे कि हम लोग जानते हैं दोस्तों कि प्रकाश क्या है, प्रकाश एक एनर्जी है, प्रकाश एक एनर्जी है, प्रकाश एक ऊर्जा का स्रोत है जो कि किसी वस्तु को हम लोग देखने में वह हमारी मदद करती है। अर्थात प्रकाश एक माध्यम है जो कि हम किसी वस्तु को देख सकते हैं, अच्छी तरह से देख सकते हैं, ये हमारी प्रकाश है। अब प्रकाश से रिलेटेड तो हमने जान गया। अब बात आता है कि परावर्तन क्या होता है, परावर्तन क्या होता है। तो अगर परावर्तन की बात कहें तो परावर्तन से रिलेटेड हम बात करते हैं कि किसी चिकनी सतह पर प्रकाश पड़ने के बाद वह वापस लौट जाना ही, प्रकाश आई और ये लौट गई, ऐसे ही घटना को प्रकाश के परावर्तन का के नाम से जाना जाता है। प्रकाश के परावर्तन अर्थात किसी सतह से पड़ करके आना और उन्हें वह लौट जाना ही प्रकाश का परावर्तन के नाम से जानते हैं। अब आता है हम लोग का पारी आता है अपवर्तन। किसका पारी आता है? अपवर्तन। अपवर्तन का कहने का अर्थ होता है, अपवर्तन का कहने का जो अर्थ होता है, इसका कहने का अर्थ होता है कि किसी पारदर्शी सतह पर किसी, अच्छा अच्छा एक मिनट, ओहो, चलिए बात करते हैं कि इसमें कह रहा था किसी समतल सतह पर अगर बात हुआ, यहाँ होगा अब एक परावर्तक सतह होता है, यह एक ऐसा पदार्थ होगा जो कि क्या होगा, पारदर्शी होगा, पारदर्शी होगा, पारदर्शी होगा, मतलब आर पार हम लोग देख सकेंगे। एक सतह, पारदर्शी सतह पर प्रकाश आएगी और प्रकाश आने के बाद वह अपनी इस एक माध्यम से इसकी प्रकाश कुछ बदलता हुआ नजर आएगा। मतलब कहने का अर्थ है कि परावर्तन का अर्थ होगा कि किसी सतह पर, पारदर्शी सतह पर प्रकाश पड़ा, पड़ने के बाद अपनी दिशा से कुछ विचलित हो जाना। ये जिस गति से जाना चाह रहा था उस गति से नहीं जा करके अपनी दिशा से कुछ विचलित हो जाना ही प्रकाश का अपवर्तन कहलाता है। अगर बात करें, अब हम लोग दूसरा पॉइंट आता है इस चैप्टर में जो महत्वपूर्ण है, इस बातों को जानने के लिए जानिए कि सर्वप्रथम होता क्या है। इस चैप्टर में हम लोग जानेंगे कि किसी गोलीय, जैसे देखिए ये आप गोला देख रहे हैं, अगर इसी गोले का अगर ये बाहर वाला भाग पेंट कर दिया जाए तो आप इसको किस नाम से जानेंगे? आप इसको अवतल के नाम से जानेंगे। किस नाम से जानेंगे? अवतल, अवतल के नाम से जानिएगा। अगर इसका बाहर की ओर, अंदर की ओर कर दे तब आप इसको किस नाम से जानिएगा? तब इसको आप उत्तल, किस नाम से? उत्तल के नाम से जानिएगा, उत्तल दर्पण। चलिए, ये आपने देखा कि गोलीय दर्पण जो होता था किसी खोखले गोले का वह भाग होता है जिसका अंदर की भा-, अंदर की ओर अगर कलई कर दे तो वह उत्तल हो जाएगा और बाहर की ओर कर दे कलई तो वह अवतल हो जाएगा। तो चलिए क्वेश्चन हम लोग का जो है, क्वेश्चन में कह रहा है कि अवतल दर्पण के मुख्य फोकस को परिभाषित कीजिए। तो अवतल दर्पण के मुख्य फोकस क्या है तो मैं आपको बताता हूँ। अवतल दर्पण के मुख्य फोकस के बारे में अगर जानना है तो देखिए क्या लिखे हैं हम। कह रहा है कि मुख्य अक्ष के समानांतर, मुख्य अक्ष के समानांतर, देखिए कितना सुंदर हमने लिखा है, उसको देखिए थोड़ा सा। इसमें कह रहा है कि मुख्य अक्ष के समानांतर आपतित किरणें परावर्तन के बाद दर्पण के ध्रुव एवं वक्रता केंद्र के बीच, दर्पण के ध्रुव और वक्रता केंद्र के बीच, देखिए थोड़ा सा, दर्पण के ध्रुव और वक्रता केंद्र। तो आप यहाँ देखिए दर्पण क्या देख रहे थे, दर्पण देखिए ये आप ऐसे जो देखें और इसका बाहर का भाग जो कलई किया हुआ है ये आपका क्या हो गया, ये आपका वक्रता केंद्र है और ये आपका फोकस है। यहाँ कह रहा है वक्रता केंद्र और ध्रुव, ये आपका ध्रुव है जिसको हम पी के नाम से जानते हैं। वक्रता केंद्र, तो वक्रता केंद्र क्या है, तो यही वक्रता केंद्र जिसको कहते हैं ध्रुव एवं वक्रता केंद्र के बीच, वक्रता केंद्र को हम यहाँ कहते हैं, के बीच, इन दोनों के बीच, ये इसको ध्रुव और इसको वक्रता केंद्र के बीच प्रधान अक्ष के समानांतर, तो ये प्रधान अक्ष है जिसको हम प्रिंसिपल अक्षिस कहते हैं और ये इसका ये समानांतर, तो इसके समानांतर आ रही प्रकाश की किरणें यहाँ से निकल गया। कहाँ से निकल गया हम आपको बताते हैं, थोड़ा गौर कीजिएगा तो कलर आपको चेंज करने के बाद दिख जाएगा। ये देखिए अब यहाँ से होते हुए निकल गया, यहीं से होकर जो निकला, इसीलिए आप लोग इसको जो कहिएगा, इस बिंदु को, इस बिंदु को जो कहिएगा, इस बिंदु को, इसी बिंदु को हम लोग फोकस के नाम से जानेंगे। ठीक है, तो ये किसका था, अवतल दर्पण का।
चलिए अब देखिए क्वेश्चन आता है। क्वेश्चन में क्या है, क्वेश्चन में क्या है कि क्वेश्चन में कह रहा है कि गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या 20 सेंटीमीटर है, तो इसकी फोकस दूरी क्या होगी। तो चलते हैं इसमें कि गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या और फोकस से रिलेटेड अगर बात करें तो देखिए क्या होता है। हम जानते हैं क्या है, हम जानते हैं, हम जानते हैं कि एफ जो होता है, एफ जो होता है वह होता है आर बटे दो, अर्थात हमको आर का मान कितना दिया हुआ 20 बटे दो, अगर कटा देते हैं तो हमको कितना प्राप्त होता है 10। ये हमको आर का मान हुआ, मतलब हमको किसका पता चला, ये फोकस निकल गया। किसका मान निकल गया, फोकस का मान निकल गया। चलिए सर, आप लोग ये नंबर भी, दो नंबर भी आप लोग आराम से समझ पाए होंगे। अब बात करते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगर अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं तब देखिए क्या कहता है। इस क्वेश्चन में मेरा क्वेश्चन है, देखिए क्या है कि उस दर्पण का नाम बताइए जो बीम का सीधा तथा आवर्धित प्रतिबिंब बना सके। चलिए बहुत सुंदर बात है। इसमें कहा है हमको कि उस दर्पण, तो उस दर्पण का नाम तो हमको अभी तो पता नहीं चल रहा है कि क्या कहना चाहता है। अब कह रहा है बीम मतलब वस्तु सीधा हो और आवर्धित प्रतिबिंब बने। आवर्धित अर्थात आवर्धन का अर्थ होता है कि वस्तु की ऊंचाई बटे प्रतिबिंब की ऊंचाई, अर्थात एच बटे एच डैश, नहीं यहाँ होता है एच डैश बटे एच, अर्थात प्रतिबिंब की ऊंचाई बटे वस्तु की ऊंचाई। तब आप जान पाइएगा वह आवर्धित क्या है। चलिए अगर हम कह दें वह दर्पण अवतल है, वह दर्पण अवतल है। जब अवतल दर्पण को ध्रुव और फोकस के बीच रखा जाता है तो वह उसका जो है यह सीधा, यह सीधा और आवर्धित प्रतिबिंब बनता है, यह सीधा और आवर्धित बनता है। चलिए अब अगला क्वेश्चन की ओर हम लोग चलें तब देखिए क्या कहता है। अगला क्वेश्चन में कहता है हम लोग को, हम गाड़ी को पीछे देखने के लिए, वाहनों को पीछे देखने के लिए उत्तल दर्पण का ही प्रयोग क्यों करते हैं, ये वरीयता क्यों देता है? तो मैं आपको बता देना चाहूँगा, इसका प्रयोग इसलिए करते हैं हम लोग कि जब हम लोग उत्तल दर्पण का प्रयोग करते हैं, या इसको इसलिए दिया गया है क्योंकि उत्तल दर्पण में जो है ना सदैव प्रतिबिंब, सदैव प्रतिबिंब क्या होती है, यह वस्तु से छोटा होता है, यह वस्तु से उसका प्रतिबिंब छोटा होता है और इसका जो दृश्य होता है वह बहुत अधिक, बहुत अधिक होता है क्योंकि यह बाहर की ओर वक्रित होता है। अतः समतल दर्पण की तुलना में यह उत्तल दर्पण ड्राइवर को अपनी पीछे की वस्तु को बहुत अच्छे से देख पाता है, इसलिए इसका प्रयोग हम लोग किस रूप में करते हैं, ये उत्तल का पार्श्व भाग को देखने के लिए हम लोग करते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन को हम लोग समझते हैं। देखिए क्या कहता है अगला क्वेश्चनों में, जो हमारा क्वेश्चन है कहता है कि ये तो फिर उसी तरह हो गया जैसे आप ऊपर में देखे थे ना, सेम टू सेम उसी तरह का बन गया है। इसमें भी आप लोग आराम से बना पाइएगा। तो देखिए इस सवाल में क्या है, ये आपका क्या है, ये हमको वक्रता त्रिज्या, मतलब हमको क्या दिया हुआ है, कहता है कि उस दर्पण की फोकस दूरी ज्ञात कीजिए, मतलब हमको एफ निकालना है और जहाँ की आर दिया हुआ है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, फटाक से इसको सरल कर लेंगे। देखिए कैसे सरल कर लेंगे उसको देखते हैं, आराम से इसको सरल करेंगे। तो हम लोग क्या दिया हुआ, आर का मान दिया हुआ है, अब बटे टू, तो कितना दिया हुआ है बत्तीस, अब बटे दो करते हैं तो कितना हो गया सोलह। तो सोलह हमको क्या आ गया, इसका, इसका क्या आ गया, फोकस दूरी आ गया। ओके चलते हैं आगे। अब देखिए आया है ना हम लोग का भी, देखिए सर, ओके समझ में आ गया होगा। अब आगे चलते हैं हम लोग। जैसे ही आगे चलते हैं तो इस क्वेश्चनों में हम लोग देखेंगे कि क्या कह रहा है। क्वेश्चन कह रहा है, इसको बारीकी से पढ़ेंगे और समझते चलेंगे। देखिए क्या है, कोई अवतल दर्पण, तो आप लोग एक अवतल दर्पण बनाइए जैसे हमने बनाया, ठीक है। अवतल दर्पण के सामने, चलिए कोई दिक्कत नहीं, हमने एक सामने में क्या किया, सामने में अवतल दर्पण है जिसमें यह मेरा क्या है, पी है, यह मेरा एफ है और ये जो है मेरा सी है। चलिए सामने 10 सेंटीमीटर की दूरी पर किसी वस्तु का, किसी वस्तु का तीन गुना आवर्धित वास्तविक प्रतिबिंब बना रहा है। देखिए दर्पण के सामने मैंने 10 सेंटीमीटर पर कहीं रख दिया, तो रख दिया। अब इसमें हमको क्या कह रहा है, इसमें कह रहा है हमको कि किसी, किसी बिंब का तीन गुना, किसी बिंब का तीन गुना आवर्धित, आवर्धित का मतलब है कि इसका तीन गुना प्रतिबिंब बन रहा है, वास्तविक बन रहा है। और वास्तविक मतलब हम लोग जान रहे हैं उल्टा, क्या जान रहे हैं, उल्टा बना रहा है, उल्टा प्रतिबिंब बन रहा है। और प्रतिबिंब दर्पण से कितनी दूरी पर है, मतलब हमको क्या दे रहा है, यू, वस्तु की दूरी को हम किससे संकेत करते हैं, यू से। और क्या कह रहा है, दोनों बराबर बन रहा है। देखिए नहीं, दोनों क्या सामने रखे जाने पर 10 सेंटीमीटर की दूरी पर बन रही है। तो देखिए हम लोग आगे की ओर हम इसको सरल करते हैं, बहुत बारीकी से आराम से सरल करेंगे, आप लोग समझिएगा। तो सबसे पहले हमको दिया क्या है, हमको दिया हुआ है यू दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, यू, यू हो गया। अब आवर्धन इक्वल टू जो हम लोग फार्मूला जानते हैं, आवर्धन इक्वल टू फार्मूला जानते हैं कि एम जो है, एम का जो मान है एम, तो एम बराबर क्या हो गया मेरा भाई, मेरा एम हो गया एच डैश बटे एच, अर्थात प्रतिबिंब की ऊंचाई या बटे वस्तु की ऊंचाई। अगर इससे हम पहले भी निकाल लेते हैं, किसका क्या निकाल लेते हैं, भी निकालते हैं, तो आप निकाल पाइएगा। जैसे हम लोग यहाँ बना बनाए हैं, देखिए गौर से, इसको देखने के बाद हमको क्या प्राप्त हुआ कि हम लोग बारीकी से अगर इसको सरल कर रहे हैं तो देखिए हम लोग का जो मान है वह <clears throat> भी का मान क्या आया, भी का मान माइनस तीस आया। अर्थात हमको पता चला कि दर्पण से, दर्पण से उस वस्तु का प्रतिबिंब, वस्तु का वस्तु यहाँ रखा हुआ था और आपका प्रतिबिंब जो बन रहा था वह इससे दूर बन रही थी, उससे दूर बन रही थी। देखिए सर, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं। चलिए, ऐसा आप लोग आगे की ओर अगर बारीकी से देखते रहें तो आप लोग को इसी तरह का क्वेश्चन हम रोज़ के रोज़ प्रीव्यू बना बना करके आपको देते रहेंगे। चलिए, अब आपका क्वेश्चन है, आपका क्वेश्चन है, देखिए थोड़ा सा गौर कीजिए कि वायु में, देखिए वायु में गमन कर, वायु में गमन करती प्रकाश की एक किरण जल में तिरछी प्रवेश करती है, क्या प्रकाश की किरण अभिलंब की ओर झुकेगी अथवा अभिलंब से दूर हटेगी? बहुत सुंदर बात। देखिए क्या कहा, मान लिया जाए कि यह, मान लिया जाए यह एक क्या है, एक जल का जो टैंक है, जल का क्या है, एक टैंक है, इसकी सतह पर ये सब पानी ही है, पानी होगा, पानी ही पानी होगा। चलिए, जब प्रकाश की किरण इसमें क्या होगा, आएगी, जब प्रकाश की किरण, जैसे हमने इसमें प्रकाश की किरण को ग्रीन कलर से लिया, देखिए जब प्रकाश आया, ठीक है, अब देखिए जिस बिंदु पर आया उसको आप क्या कहिएगा, आपतन बिंदु कहिएगा। क्या कहिएगा, आपतन बिंदु। इसी आपतन बिंदु पर हमने क्या किया, इसी आपतन बिंदु पर हमने एक अभिलंब डाल दिया। क्या डाल दिया, अभिलंब। देखिएगा अभी तुरंत अभिलंब जैसे ही डाला तो हमने क्या जानते हैं, हम जानते हैं कि बाहर की जो भाग होती है वो विरल होता है। क्या होता है, विरल। और जब पानी में चला गया तो पानी हवा के अपेक्षा क्या है, सघन। क्या है, सघन, और सघन है। और हम जानते हैं कि जब प्रकाश विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है तो वह अभिलंब की ओर मुड़ जाती है। क्या हो जाती है, अभिलंब की ओर मुड़ जाती है। वही चीज़ को हमने यहाँ बारीकी से समझाने का प्रयास किया है और मैंने लिख भी दिया है। देखिए क्या लिखा हुआ है, बारीकी से अगर देखते हैं कि प्रकाश की किरण प्रकाश की किरण अविलंब की ओर झुकेगी, क्योंकि प्रकाश की किरण वायु में जो विरल माध्यम से जल में प्रवेश की तुलना में सघन माध्यम है और प्रवेश करती है, तो ऐसी स्थिति भी अविलंब की ओर झुकेगी। ओके, ये आपको हमने समझा दिया है। चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या है, बहुत सुंदर क्वेश्चन है, आप लोग बारीकी से देखते रहेंगे तो हम आपको समझा पाएंगे। इसमें देखिए होता क्या है, <clears throat> इसमें है जब प्रकाश, ओके, अब देखिए क्वेश्चन है हम लोग से पूछा गया है कि जब प्रकाश, जब प्रकाश वायु से इतनों के अपवर्तनांक, इतनों के अपवर्तनांक से कांच की प्लेट में प्रवेश करती है। चलिए कोई दिक्कत नहीं सर, कांच की प्लेट से प्रवेश कर रही है, प्रवेश करती है तो कांच की प्लेट में प्रवेश करने पर कांच में प्रवेश प्रकाश की चाल बताना है। प्रकाश की चाल क्या है, जहाँ की निर्वात में प्रकाश चाल इतना है। कितना सुंदर क्वेश्चन है ये सब। आपको न्यूमेरिकल आप जे आप जब <clears throat> पैरामेडिकल और ये सब में बनाएंगे, पॉलिटेक्निक सबका जब एग्जाम दीजिएगा तब इसमें बहुत ज़्यादा ये सब महत्वपूर्ण होती है। ये सब क्वेश्चनों को बहुत बारीकी से सरल किया जाता है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि हमको क्या दिया हुआ था। कांच में, कांच में प्रकाश का जो अपवर्तनांक था, कांच में प्रकाश का जो अपवर्तनांक था हमको दिया हुआ था, ठीक है। और हम जानते हैं क्या है, हम सूत्र के माध्यम से अगर पता करते हैं तो हम जानते हैं प्रथम माध्यम में प्रकाश की चाल और बटे दूसरे माध्यम में प्रकाश की चाल। तो अर्थात हम कहें, देखिए दूसरे के सापेक्ष अगर निकालना चाहेंगे तो हम लोग यहाँ निकाले हैं। देखिए हमको यहाँ दिया हुआ है, हमको क्या दिया हुआ, कांच में अपवर्तनांक दिया हुआ, एक माध्यम में अपवर्तनांक दिया हुआ, दूसरा माध्यम का निकालना है। तो एक माध्यम का अपवर्तन दूसरे के सापेक्ष अगर निकालना हो तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग करते हैं इसका सूत्र पर बैठा देते हैं। सूत्र पर जब बैठाते हैं तो हम लोग क्या किए, देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं भी में पहला में और दूसरा में बैठा करके इसमें जब हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन किए तो भी का वैल्यू मेरा यहाँ सामने आ गया है। तो जैसे ही आप लोग यहाँ देख पाएंगे कि हमने क्या किया, भी का वैल्यू मेरे पास प्राप्त हो चुका है। ये आपका क्या रहा, ये आपका उस माध्यम में प्रकाश की चाल रहा। तो <clears throat> अब हम लोग चलते हैं प्रश्न संख्या तीन, जो कि आपके पास इस प्रकार के क्वेश्चन आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपको एग्जाम में भी पूछा जाता है। तो देखिए क्या कह रहा है कि क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन है आपके पास कि सारिणी में आपको 10.3 में अधिकतम प्रकाशीय घनत्व के माध्यम में ज्ञात कीजिए, जो न्यूनतम प्रकाशीय घनत्व का माध्यम भी ज्ञात करना है। मतलब ये हमको क्वेश्चन दिया हुआ है। ओके, इसको हम आ, आप लोगों को बताते हैं थोड़ा सा। देखिए क्या है इस क्वेश्चनों में, आपको सिर्फ लिखना है। लिखना क्या है वो हम आपको बता रहे हैं। यहाँ देखिए लिखा है कि अधिकतम प्रकाश का घनत्व की हीरो में होता है और न्यूनतम जो होता है वो सिर्फ वायु में होता है। कोई दिक्कत? यही सिर्फ आपको दो ठो बता पूछ रहा था, अधिकतम किसका होता है और न्यूनतम किसका होता है। ओके, तो आज हम लोग जो है यहीं तक कुछ रहने देते हैं, ठीक, और मिलते हैं फिर आपको अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप लोगों को हम एक बात बता देना चाहेंगे कि आप मेरे इस चैनल को ज़रूर बरकरार बनाइए रखें, जिनके कारण आपको फिजिक्स, बायो और केमिस्ट्री और मैथ से बरकरार आपको न्यूमेरिकल और अंकित प्रश्नों को सरल करते हुए ज़रूर आपको हम आपके बीच आएंगे, जिसमें कि आपको बहुत से बहुत ज़्यादा जितने भी दीर्घ प्रश्न और जितने भी वैकल्पिक प्रश्न है, न्यूमेरिकल प्रश्न है, ऑब्जेक्टिव प्रश्न है, इन सारे प्रश्नों को जो कि बोर्ड के एग्जाम से ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को पूछा गया है, हम इन सारे प्रश्नों को बारीकी से क्रम बाय क्रम तरीके से अच्छे से आपको बहुत कम समय में अच्छी तरह से बताने का हम प्रयास करेंगे। और हमें आशा है कि आप लोग अच्छी तरह से समझ पाए होंगे। आज मैंने जितने भी बताया, हमें <clears throat> पूरा विश्वास है कि आप लोग अच्छी तरह से समझ गए होंगे। तो आप लोग मेरे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।